नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Panyal Study और आज तारीख है 14 दिसंबर 2020। आज एग्ज़ाम हुआ है शास्त्री टेट का, तो हम डिस्कस करने वाले हैं उसका जीके सेक्शन। तो चलिए देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं। तो फर्स्ट आपके पास क्वेश्चन क्या है, Bihu is the folk dance of which state. तो बिहू किस राज्य का लोक नृत्य है? तो करेक्ट आंसर इसका option A Assam. Next question क्या है, नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन क्या है, भारतीय संविधान में शामिल जो नीति निर्देशक सिद्धांत है वो किसके द्वारा, किस संविधान से वो लिए गए हैं? तो इसका जो आपके पास करेक्ट आंसर है तो वो है आपका ऑप्शन डी आयरलैंड। तो हमारी जो डीपीएसपी है, directive principle of state policy, ये लिए गए हैं आयरलैंड की कॉन्स्टिट्यूशन से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा क्लियर नहीं दिख रहा है बट मैं आपको क्वेश्चन बताता हूँ। क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे लिखा गया है who was the first non permanent chairman of the constituent assembly of India. तो जब भारत की जो संविधान सभा बनाई गई थी तो उसके जो अस्थायी सभापति थे वो कौन थे सबसे पहले? तो उनका नाम था डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ये पहले अस्थायी प्रेसिडेंट बनाए गए थे हमारी संविधान सभा के। उसके बाद जो स्थायी स्थायी जो सभापति बनाए गए थे वो बनाए गए थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। यहाँ पे पूछा गया है अस्थायी नॉन परमानेंट चेयरमैन, तो option B doctor Sachchidananda Sinha correct answer इसका। नेक्स्ट क्या है, bauxite is an ore of. Bauxite किसका अयस्क है? ये है एल्यूमिनियम का, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर इसका। नेक्स्ट क्या है, मनुष्य के भोजन का जो अधिकांश भाग है वो कहाँ पचता है? Where does the maximum food of human being get digested. तो हमारा जो मैक्सिमम फूड है वो पचता है स्मॉल इंटेस्टाइन में, ठीक है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर वो है ऑप्शन सी छोटी आंत, स्मॉल इंटेस्टाइन। और इसका भी एक पार्ट होता है जिसे कहते हैं ड्यूडेनम। ड्यूडेनम ये पार्ट होता है आपका स्मॉल इंटेस्टाइन का ही। कई बार आपसे डीपली अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो यहाँ पे आंसर क्या होगा, ड्यूडेनम। ये पार्ट है आपका स्मॉल इंटेस्टाइन का ही। नेक्स्ट क्या है, what is the height of the Statue of Unity. तो इसकी हाइट है एक सौ बयासी मीटर, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। Next, where is Lal Chand Prarthi Kala Kendra situated. तो लालचंद प्रार्थी जो कला केंद्र है वह आपका कुल्लू में, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर इसका। नेक्स्ट, इंदिरा पॉइंट जो साउथर्न मोस्ट दक्षिणतम बिंदु है भारत का, ये आपका पड़ता है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Deficiency of vitamin C causes. Vitamin C की अगर आपके शरीर में कमी हो जाती है तो उससे कौन सा रोग होता है? वो है scurvy. Next, who is considered to be the founder of Earth Day? तो इनमें से किसे पृथ्वी दिवस अर्थ डे का संस्थापक माना जाता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option A, Gaylord Nelson. Gaylord Nelson. Next next आपके पास क्वेश्चन क्या है 131, who is the present chief justice of India? Bharat के जो वर्तमान मुख्य न्यायाधीश है वो कौन है? उनका नाम है शरद अरविंद भोगड़े। ये करंटली रहे हैं 18 नवंबर 2019 से। तो option B S A Bobde इसका करेक्ट आंसर है। Next, who is the present foreign minister of India? Bharat के वर्तमान विदेश मंत्री आपके Subrahmanyam Jaishankar, option C correct answer इसका। Next, who was the first chief justice of Himachal Pradesh high court? Himachal Pradesh के उच्च न्यायालय के सबसे पहले जो मुख्य न्यायाधीश थे वो थे Mirza Hamidullah Baig, M H Baig. Correct answer इसका option C. Next, name the person who received the first Victoria Cross in Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश में किस व्यक्ति को सबसे पहला जो विक्टोरिया क्रॉस दिया गया था, जो वर्ल्ड वॉर के दौरान दिए गए थे? तो उनका नाम था Zamindar Lala Ram, option B correct answer इसका। Next, the blood group which is universal recipient. तो इनमें से कौन सा ब्लड ग्रुप है जिसे हम कहते हैं यूनिवर्सल रेसिपिएंट, जो किसी भी ब्लड ग्रुप के व्यक्ति से खून ले सकता है, ठीक है। तो वह है आपका A B positive. A B positive आपके पास क्या है? यूनिवर्सल रेसिपिएंट। और एक आपके पास क्वेश्चन आता है यूनिवर्सल डोनर, तो यूनिवर्सल डोनर होता है ओ नेगेटिव। तो दोनों ही आपको पता होना चाहिए, यूनिवर्सल रेसिपिएंट भी और यूनिवर्सल डोनर भी। Next, who wrote the song Amar Sonar Bangla? Amar Sonar Bangla ये जो गीत है किसने लिखा था? तो इसके लेखक है Rabindranath Tagore, option D correct answer इसका। Next, who among the following is called as the father of white revolution? तो श्वेत क्रांति के जनक किसे कहा जाता है? तो वर्गीस कुरियन, जो अमूल के फाउंडर भी हैं। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर इसका, वर्गीस कुरियन। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Name the parliament of Germany. Germany की जो संसद है, ठीक है, हमारे यहाँ पे पार्लियामेंट ही कहते हैं, लेकिन जो अलग अलग देश है वहाँ पे जो संसद है उनकी कुछ ना कुछ नाम है। तो वैसे ही यहाँ पे पूछा गया है। तो जो जर्मन की संसद है उसका नाम है आपके पास बुंडेस्टैग, ठीक है। तो ऑप्शन सी बुंडेस्टैग इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट, वन थर्टी नाइन के आपके पास in which district is the highest pass of Himachal Pradesh located Himachal Pradesh के किस ज़िले में जो हाईएस्ट पास है, उच्चतम दर्रा है, वो स्थित है? तो ये है आपका लाहौल स्पीति में ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। और I think वो परांगला पास है, जिसकी हाइट है अराउंड पाँच हज़ार पाँच सौ अड़तालीस मीटर एल्टीट्यूड उसका इतना है। Next the Shivratri fair of Mandi was started by which of the following Raja? Himachal Pradesh की ज़िले मंडी में एक इंटरनेशनल फेयर होता है जिसका नाम है शिवरात्रि। तो वो स्टार्ट किया गया था राजा अजबर सिंह के द्वारा। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर इसका। नेक्स्ट क्या है? The first month of Shaka Samvat. Shaka Samvat का पहला महीना कहलाता है चैत्र मास। नेक्स्ट और ये स्टार्ट होता है अराउंड आपकी मार्च की करीब। ठीक है, कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो चैत्र मास है वो कब स्टार्ट होता है? मार्च में स्टार्ट होता है। नेक्स्ट क्या है? Who made Shimla as the summer capital of British in India Shimla officially summer capital बना था अठारह में और ये बनाया गया था सर जॉन लॉरेंस के द्वारा। करेक्ट आंसर इसका option A sir John Lawrence. और ईयर कौन सी है? अठारह ठीक है, दोनों चीज़ें इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्या है? Highest district headquarter in Himachal Pradesh is in Himachal Pradesh की कौन से ज़िले में, ठीक है, उसका उच्चतम जिला मुख्यालय स्थित है। तो ये है आपका केलोंग, जो पड़ता है लाहौल स्पीति लाहौल स्पीति का हेडक्वार्टर है केलोंग। तो ये इसका करेक्ट आंसर है। और बात करें इसकी हाइट की तो ये है तीन हज़ार अस्सी मीटर। नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन क्या है? The Ryotwari settlement was introduced by the British in the तो रैयतवारी जो व्यवस्था है वो ब्रिटिशों के द्वारा चलाई गई थी। आ, ये चली थी 1820 में और चलाई गई थी थॉमस मुनरो के द्वारा थॉमस मुनरो के द्वारा ठीक है? तो ये भी इम्पोर्टेंट है वाइसराय कौन थे और डेट भी इम्पोर्टेंट है। उसके बाद यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया है वो पूछा गया है कि ये कहाँ पे इंट्रोड्यूस की गई थी? तो ये इंट्रोड्यूस की गई थी मद्रास और बॉम्बे प्रेसिडेंसी में। तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है यहाँ पे। नेक्स्ट क्या है? Chanakya was known as Chanakya को और जानते थे हम विष्णुगुप्त के नाम से। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर इसका। नेक्स्ट क्या है? Panini was a famous scholar of Panini किस चीज़ में विद्वान था? तो ये था लैंग्वेज एंड ग्रामर में, भाषा एवं व्याकरण में। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर था यहाँ पे। Next which of the following state have coastal line तो इनमें से कौन से राज्य है जिनकी तटीय रेखाएँ हैं? ठीक है टोटल हमारे पास नौ राज्य हैं जिनकी तटीय रेखा है। उसमें आपका आता है गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, केरला, कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल। अगर आप यहाँ पे ऑप्शन चेक करोगे तो ये सारे के सारे आपके पास जो स्टेट है उनकी कोस्टल लाइन है, यानी कि जो समुद्र तट के साथ लगती है हमारे राज्य वो। तो option D all of these, all of the above correct answers का। Next, which of the following is called Greenwich meridian? तो ग्रीनविच मेरिडियन कहते हैं ज़ीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड को, ज़ीरो डिग्री दिशांतर को कहते हैं आपका ग्रीनविच मेरिडियन। ग्रीनविच आपकी एक जगह है जो पड़ती है लंदन में, ठीक है। Next, who is the writer of the book अंधेरे से उजाले की ओर? ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है और इसके राइटर है आपकी Arun Jaitley ji. Option D correct answer इसका। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गांधी जी बुक। तो कई बार आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि गांधी जी की ऑटोग्राफ ऑटोबायोग्राफी उस बुक का नाम क्या है जो आत्मकथा है गांधी जी की। तो बुक का नाम है the story of my experiment with truth. कई बार डायरेक्टली आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है, लेकिन यहाँ पे एक क्वेश्चन क्या पूछा गया है, was originally written in Gujarati, who translated it in English. तो ये ओरिजिनली उन्होंने लिखी थी गुजराती में, लेकिन उसके बाद इसका जो अनुवाद किया गया था वो किया गया था इंग्लिश में। किसके द्वारा किया गया था ये पूछा गया है। तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन बी महादेव देसाई, ठीक है, इनके द्वारा किया गया था। तो लिखी किसमें गई थी? गुजराती में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है, गांधी जी की ऑटोबायोग्राफी उस बुक का नाम क्या है, the story of my experiment with truth. कौन सी लैंग्वेज में लिखी गई? गुजराती में लिखी गई, ये भी क्वेश्चन बनता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या क्या बना कि इंग्लिश में ट्रांसलेशन किसने किया, जो किया गया था महादेव देसाई के द्वारा। तो आज के लिए इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। So thank you so much.